हेलो एबरीवन, वेलकम टू ग्रामई एकेडमी, आज का हमारा टॉपिक है यूनिट एक जो है आपका करेंट अफेयर, करेंट अफेयर में आप देखेंगे कि तीन सब यूनिट में डिवाइड़ है, एक आपका है अंतर राश्ट्री, एक है राश्ट्री, एक है मध्यपरद प्रणाइश नैशनल इंटरनाशनल और मध्रदेश के अगर हम दिवाइड करें मोठा मोठा तो दस कौशन में से 3-3 कोश्वन आपके बनते हैं हर एक सब पार्ट के मतलब मध्रदेश के करेंट अइसकों पूछे जा सकते हैं MCQs बहुत ज़्यादा important है और यह हमारा 20K series चल रहा है जिसमें हर एक unit के हम MCQ देख रहे हैं बहुत ही अच्छे तरीके से में अच्छे-च्छे question जो paper में आने की पूरी संभावना है वैसे question मैं करवा रही हूँ तो आपको last तक देखना है आज भी आपको सारे important question ही मिलेंगे ट्रिक के माध्यम से हम याद भी करते हुए चलेंगे जो भी चीज़ें हमें मिलती जाएंगे ठीक है चले स्टार्ट करते हैं आप अगर previous year के question देखेंगे previous year का question paper उठाके देखेंगे तो आपको हर साल कौन सा जो आपका आयोजन है कहां किया गया था कौन सा मेलन कहां हुआ था हर बार आता है उससे related question तो ऐसे question पूछे जाते हैं याद रखेगा e-governance related जो हमारा हुआ था conference वो हुआ था indoor में तो indoor में याद राखेगा indoor और e-governance ठीकर ये होगए आपका तो आपको याद करना ए गवर्णर जो है इंदोर का काऽए चल रहा है इसलिए हमने समेलन भी कहां करवाई है conference कहां करवाई है यह जित Uhr में करवाई तो indoor में ए-governance governance काफी अच्छा चल रहा है इंदौर का ठीक है governance वह भी इगवर्नेंस काफी अच्छा चल रहा है इंदौर में तो ऐसे आप क्या गर सकते हैं relate कर सकते हैं उसके अलावा अगर इंदौर में बात कीज़े तो आप इससे पहले में क्या पढ़ा चुकी हूँ आपको green bond भी कर रहे हैं develop कर रहे finance जो आपका finance tech city है उसकी तरह भी इसको develop कर रहे हैं तो इंदौर से related जितनी भी चीज़ें है याद रखिएगा ठीक है नेक्स जो के आपका सक्टेकत्थन बताना है हाल ही में भौप असलाब नगर गाओं का जगदीशपूर का नाम यहां पर है का नाम जगदीशपूर किया गया लिसंटि स्लाम नगर विलेज औल भौप लो वो solely नेम जो है डिकलेड जहां गीरपूर जगदीशपूर है जगदीशपूर इसका नाम भोपाल रियासत के संस्था पक दोस्त मुहम्मद खान द्वारा बदला गया था इस नेम वह चेंज बाई दोस्त मुहम्मद खान फाउंडर ऑफ पिंसली स्टेट भोपाल तो आपको बता करते हैं तो एक इलाका होता है जगदीशपूर है और जगदीशपूर इसी इलाके में जगदीशपूर का नाम बदर के क्या करते हैं वह इसलाम नगर करते हैं और यहीं पर क्या करते हैं आपके भोपाल रियासत की स्थापना करते हैं तो यह पढ़ते हैं रियासत वाले मे उसी time की ये बात चल रही है सब्सक्राइब बताना है तो यहाँ पर एक और दो दोनों सही है ठीक है तो आपका history से related या कुछी और subject से related question आपके current से mix करके भी पूछ सकता है तो उसके लिए भी तयार रहेगा ठीक है कचड़े से कोला बनाने का दूसरा सहयंद्र भुपाल में स्थापित किया गया है इसमें आपको सत्यकशन बताना है तो पहली बात तो यह आपका दूसरा सहयंद्र यह confirm होना चाहिए कि हम क्या कर रहे हैं कचड़े हैं हम यहाँ बना रहे हैं कचड़े से कोला बना रहे हैं काफिन आलग प्रोसस्स लगा रही है कि शेके लिए logina कर रहे है तो इसके लिए एक सहयंद्र है आपकी किया है मशिन रांट वह जहां लगने है भुपाल में लगने हैं यह बीलकुल थहाई यह स्थन नंबर है पहला संहां लगाया गया तो यह लगाया गया है वारणसी याद रखिये गाया इुत्तरफटेस वारणसी आपका बनाराषथ वहां पहला संहां लगाया गया दूसरा गया आपके भॉपाल में और देख रहें हैं आप ज्यादा इंपोर्टेंट प्रोसेस हो सकती है यह आने वाले टाइम पर इतना ज्यादा जो आपका गार्वेज इकठा हो रहा है उससे हम कोईला बना सकते हैं मतलब एनरजी भी डवलब कर सकते हैं तो यह बहुत अच्छी चीज कर रहे हैं हम एक तरीके से इसमें नगर निग जो है आपका भुपाल मुंसिपल कॉर्पोरेशन उसके मध क्या हुआ है कॉंट्रक्ट हुआ है इस चीज के लिए ठीक है यह भी याद रखिएगा निवनिकित में से क्या भुपाल से संबंधित है विच आप फॉलोइंग इस रिलेटेट टू भुपाल श्री राम संग्र हालाए उसके लावा तो शी वन उसके लावा वन भ हुए तो यहां पर बहुपाल में मैं क्या रहा है यहां तो आपका राम संग्रहाले तुलसी वन अच्छा यहां पर आप याद रखेंगे जब हम श्री राम संग्रहाले की बात करेंगे यहां पर हम तुलसी वन की बात करेंगे तुलसी वन अलग है जब हम बात करेंगे तुलसी संग्रहाले तो तुलसी संग्रहाले जो होगा वो अल सब्सक्राइब करने की तुलसी अकादमी की बात करें पढ़ायी- लिखाई रिखाई आकादमी की यह आपको याद रखना है यहां में आपके बभुपाल में बना रहे हुए लावा वन भवन यह भी बना रहे हैं सत्य ठीक है ये सारे ये सारे भुपाल से संबन देते हैं ये कुशन मैंने यहां पर ये इसलिए एक्स्प्लेइन आपको कर दिया जिससे आप कुशन पढ़ते टाइम थोड़ा सांती से पढ़े अगर आप बहुत जल्दी में पढ़ते हैं वैसे भी प्रेलिम्स में जब आप पेपर दे रहे होंगे तो प्रेशर बहुत जादा होगा जैसे ही आप से 3-4 कौशन लगतार नहीं वनेंगे तो आपका प्रेशर और बढ़ जाएगा क्यार बहुत टफ पेपर आया है बधी नीदा मेरे से तो उसमें जो चोटे-चोटे कौशन होते हैं उसको हम क्या करते ह है और वो हमारे गलत हो जाते हैं तो याद रखेगा यहां पर आपको डिटेडिंग जरूर याद रखनी है हम अकादमी के बारें बात करें संग्रहाले के के बारे में बात कर रहे हैं तुलसी वन के बारे में बात कर रहे हैं कौन सी चीज कहां पे इस थी था यह आपके दिमाह में बिल्कुल क्लियर होनी चाहिए भगवति लाल राजपुरोहित को किस छेत्र में पदुशी प्रोस्कार 2024 से समानित किया गया है इन विच फील्ड आपको गलती से भी गलत नहीं कर सकते मतलब इतना आपको कोई सोते टाइम भी मार के उठाए ना कि बताओ यह भगवति लाल राजपुरोहित को किसके लिए पदमश्री मिला तो आपको पता होना जाहिए इतने जादा इंपॉर्टेंट है याद रखेगा यह नहीं मिला इसलिए इनको क्या मिला है पदमश्री मिला है याद रखेगा भगवती लाल भगवती जी जो हैं भगवती भगवती आपको भगवती का भागवत भी कर सकते हैं भागवत किस से रिलेटेड है सक्षा से रिलेटेड है तो यहाँ याद रखेगा जो आपकी भागवत यह भ वेक्तित्व बिल्कुल महा महा इम्पोर्टन हो जाते हैं जो भी आपके जनजाती हैं जिन्हें क्या मिला है जन्जाती है वेक्तित्व कि तो ये सारे नाम अच्छे से याद रखेगा बार-बार रिवाइज करिएगा ब्रामी एकडमी आप्लिकेशन आपको गूगल प्ले स्टोर पर मिल जाएगा और याद रखेगा यहां पर प्रिलिम्स में और आपका टेस्टरी सारे बैचस चल रहे हैं आपको जाके वहां पर देखना चाहिए एक बार बहुत ही अच्छे तरीके से मैंने करवाई हैं चीज पा रहे हैं या आपको मतब ठीक नहीं लगते तो आप वाट्सप मैसेज भी कर सकते हैं अगर कोई शाय है थोड़ा सा भी तो मैसेज करके भी पूछ सकते हैं कोई भी आपकी इंक्वाईरी है तो ठीक है इसके अलावा हमारा ब्रामी एकडमी कर टेलिग्राम चैनल आप इस स्टेट फर्स्ट लाब बेश्ट एरोपॉनिक स्टेक्ट वाले सेक्शन में आपने जरूर पढ़ा होगा एरोपॉनिक जो टेक्निक है वह किस से रिलेटेड है यह एर में क्या करते हम खेती करते हैं वंता विदाउट सॉयल मिट्टी के बीना जो हमारी खेती हो रही है वि हमारे ग्वालियर में हमने की है एरोपॉनिक पर एक लाब जहां पर हम एयर में मतलब इसमें क्या होता है एक एसी टेक्नालोजी है जिसमें हम हवा में सबजियां वगेरा उगाते हैं ठीक है सॉयल की आपके मिट्टी की जरूरत नहीं पढ़ती है इसके लिए हमने एक तो यह आपके ग्वाल बाल हो गये आपका ग्वाल ग्वाल ने क्या कर रखा है एरोपॉनिक टेक्नालोजी के लिए एक लाब बना रखिये अपने यहां ठीक है क्योंकि इसके मिट्टी अच्छी नहीं है इसलिए मिट्टी का उप्योग नहीं कर रहा है आप ऐसे रिलेट क स्कूलों में क्या करें रहे हम स्मार्ट कलास बना रहा है सरकारी स्कूलों की बात चल रही है और इसको हम क्या कर रहे हैं यहां पर हम smart class बना रहा है ठीक है इनको हम smart class में convert कर रहे हैं सबसे ज़ग अच्छी performance जो है पहले rank पे कौन है यह है आपका सिहोर सिहोर का हम बनाते हैं शहर तो सीधी बात है यह आपका सीधे सीधे relate हो गया कि जो आपके शहर की सरकारी स्कूल है वहां काफी अच्छा काम चल रहा है वहां हमने बहुत ही अच्छे तरीके से smart classes बना दी हैं सारी की सारी तो शहर मतलब सिहोर सिहोर में हमने क्या किया है सरकारी स्कूलों में smart classes लगा दी है ठीक है यह याद रखेगा उसके अलावा जो आपका mental health rehabilitation center जो था वो भी हम कहां बना रहे हैं आपके शिहोर में बना रहे हैं मैंने बताया था mental health से related अगर हम कुछ कर रहे हैं तो कहां करेंगे शहर में करेंगे क्योंकि शहर में बहुत ज्यादा problem बढ़ रही है mental health की तो जितनी चीज़ें आपको शिह से related मिलें सलकनपूर माता आपको मिलेंगी यहां पर हम एक विशाल देवी लोग बना रहे हैं वह भी आपके सिहोर में ही स्थित है तो याद रखेगा जितनी चीज़ें आपको उससे related मिल रही हैं आपको सब एक बार में revise कर निया स्मार्ट सिटी इंडिया एक्सपो अवा था दो हजार तेईस में यह शाहद दो हजार बाइस में एक्जैक्ली याद नहीं है पूछा हुआ था कि कौन सा ऐसा शहर है जिसको दस लाग के अंदर सबसे ज्यादा स्वक्षिश सहर का मतलब क्या मिला है अवार्ड मिला हुआ है उसमें इन दौर आप्शन में थानी तो को आराम से पढ़ेंगे तो समझ जाएंगे कि हम मतलब से कैसे सही आंसर तक पहुंच सकते हैं और इससे में यह भी आपको बताना चाहर हूं कि ऐसे कुछे जाते हैं कौन सी रैंक आई थी कौन सा जो है वो जैसे हम सतत्विकास पढ़ते हैं तो उसमें कौन जब रैंकिंग आएगी तो मध्यप्रदेश की कौन सी रैंकिंग है ना परफॉमेंस है परफॉमेंस उसका कैसा है अंडर परफॉमेंस है तो यह सारे चीज़ें पूछे जा चुकी है इसलिए आपको यह सारे पैटर्न याद रखने है जब आप रिवीजन करें ठीक है यहां पर याद को सर्क पाम करें गवर्नेंस और अपर इकोनमी के इस ätzlich बनेंस किसका अच्छा था जबलपुर याद रखेगा लिम्सकी discussing करेंगे तो पर चाले है यह तो यहां पर जबलपूर में क्या हो रहा है गवर्नेंस और एकोनॉमी के लिए सबसे प्रथामिस्थान मिला है ठीक है यह याद रखिएगा फिर देश का पहला जियो लॉजिकल पार्क मद्धिप्रदेश के किस छेत्र में स्थापित किया जा रहा है दाई कंट्री फर पहला है जियो लॉजिकल पार्क ठीक है जियो लॉजिकल पार्क या इसको जियो पार्क भी आप बोल सकते हैं ठीक है जियो पार्क जो लॉजिकल सर्व इंडिया ने दे दिया है परमीशे कहां बें रहे हमारे लमहेटा घाट में लमहेटा घाट और भेडा घाट ठीक है भ पूस्ता है तो यह हो जाएगा आपका जबलपूर और अगर घाट पूस्ता या इलाका पूस्ता कि छेत्र में बनाया जा रहा है जियो लॉजिकल पार्ट तो यह हो गया आपका लमहेटा घाट भेडा घाट ठीक है यह आप याद रखेगा उसके अलावा हम जैसे लमहेटा भेडा घाट किसमें पढ़ता है यूनिसको की आपकी टेंटेटेव लश्ट में यह शामिल है उसमें भी पढ़ते हैं इसके अलावा भेडा घाट में हमने देखा है कि उस वाले इलाके में जो आपके संग्मर्मर के पत्थर के शिल्प बनाए जाते हैं वो जी आई टैग म मिलेट्र की बाद करें तो किमिलेट्र में हुआ तोर हम मिलेट्र काने की बात कर रहे हैं तो हैははै povo में करने करेंं इससे तो यहां पर जब मिट्टी अच्छी नहीं है तो क्या उगा रहे हैं वो मिलेट उगा रहे हैं मिलेट मिलेट उगा रहे हैं मतलब यहां पर जैसे बाजरा हो गया जौर हो गया तो यह सारी चीजे उगा रहे हैं कौन हमारे गौल बाल मतलब गौलियर वाले एक्चुल में है नहीं ऐसा लेकिन हाँ आप फड़ा सा रिलेट कर सकते हैं उस चीज से तो गॉलवाल के पास मिट्टी अच्छी नहीं है इसलिए एरोपॉनिक मैथट से वो खेती कर रहे हैं उसके अलावा वहां पे मिलेट्स उगा रहे हैं इसलिए मिलेट्स इट राइट म इखरी को हमीड में हुए थे तो दो ग्लावा जीसे आपका डोन मेला हूआ हैं यहाँ पे यहीं पे इसके अलावा हम ने यहीं पर पहला स्कुल भी पहला स्कुल भी स्थापित कर दिया है तो यहां हम प्रवालियर से समद्धित हो गया ठीक है पूझरेमियरेत मैहर जिला किस जिले के साथ सीमा साधा नहीं करता है दा नीवली क्रिएटड मैहर डिस्ट्रिक डस नॉट शेयर बौर्डर विज डिस्ट्रिक ये कुश्चन मैंने इसलिए रखा है कि आप मैहर उसके साथ साथ पंढधूर ना और उसके साथ साथ आपका मऌउगंज इन तीनों जिलों को देखें और यह किस-किस जिले के साथ यह बाॉडर शाधा करते हैं वाउंडरी शेयर करते हैं यह इसलिए मैंने किया है आप को अगर कोई आल देखेंगे यूपी सिसलाके से कर रहा है कि मैहर वाले लाके से थोड़ा दूर रिये तो सीग टच करेगा सिंगर रॉली पीछे है थोड़ा दूर है वह just तो मेहर के जब आसपास के आप क्या करेंगे मेहर के आसपास के जिलों को आप वहां पर डिनोट करेंगे कि यह आएगा यह नहीं आएगा सेव ऐसे आपको माउगंज के लिए भी करना है आपको पांधूरना के लिए भी करना है मद्यप्रदेश के कौन से जिले हैं जो share करेंगे boundary फिर यहां पर महराश का कौन सा जिले है जो boundary share करेगा पांधूरना के साथ तो यह जरूर एक बार देखिएगा मद्यप्रदेश के केश जिले में medical device park की स्थापना की जा रही है in which district of मद्यप्रदेश is medical device park being established medical device हम medical की बात कर रहे हैं ठीक है medical device बनाने वाले है medical device park तो medical device park कहां होगा medical से related याद रखिएगा कहां बना रहे हैं ये बना रहे हैं उज्जैन में तो हमारा उज्जैन मतलब जैन गुरू जैन गुरू क्या कर रहे हैं यह जैन लोग जो हैं काफी अच्छे medical device बनाते हैं जिससे मतलब एक बार में चीजें सही हो जाते मेडिकल डिवाइस बनाने में कौन अच्छा है हमारे जैन गुरू ठीक है अगर आपको क्या करना है माली जैन पेपर में पूछा गया तो यहाँ पर मैंने लिखा है बुंदेली कवी तो सबसे पहले तो आपको देखना है चार ऑप्शन में से कि कौन सा बुंदेल खंड वाले इलाके का नहीं है क्योंकि सीधी बाते बुंदेली कवी है मतलब वहीं ज्यादा चांसेज हैं आपके होने के बुंदेल खंड में ही रहते होंगे तो सबसे पहले आप उप्शन में चेक करेंगे कि कौन सा इसमें से बुंदेल खंड वाला जिलन नहीं है यह एक बहुत मतलब मैं आपको तरीक तो अवध में क्या लगा रहे हैं बहुत सारी च्छत्रियां लगाने वाले हैं पदमश्री बुंदेली कवी याद रखे आगा और क्या रिलेट करना है हमें बुंदेली कवी जो है यह बुंदेली कविता जो है अवध में बहुत सारे लोग जाके गाते हैं चतरपूर वाल पिर 75 गरतंद्र दिवस में शामिल मध्यप्रदेश की जहांकी का क्या थीम था वॉट इस थीम और टेबल्यो आफ मध्यप्रदेश इंक्लूड इन्क्लूड इन्द सेवेंटी फिफ्ट रिपब्लिक डे अभी आपको पता है जब 75 आपको क्या हुआ था गरतंद्र दिवस मतब सराहन मिली थी तो यह इसकी जघर थीम धी 75 फ रिपब्लिक डे कि मध्यप्रदेश की जहांकी की त्विकास कउये मध्यप्र-देश यसमें आपका पंद न्रभर-ण नारी विकास हो जाएगा अAdannah m Enjoyग Games की जहांकी थी उसमें आफकी जो अवणी चतुरवेदी हैं पहली आपकी fighter pilot जो रहती है महिला fighter pilot रिवा की अवनी चतुरवेदी उनकी काफी अच्छी तरीके से बनाई गई थी फोटो उसके अलावा लहरी बाई को दिखाया गया था ठीक है लहरी बाई उसके अलावा चंदेरी सारी थी चंदेरी सारी तो जितनी सारी चीजें रिलेटर थी हमारे मध्य प्रदेश से उसके अलावा महिलाओं से रिलेटर तो यहां आप निर्भर नारी विकास का मूल मंत्र यह थीम थी आपकी इस बार मध्य प्रदेश जांकी की 75 गढ़ तंत्र दिवस्त के परेड में ठीक है रोज कंवेंशन तो थाओजन ट्वेंटी एड़ तो नावी 2008 में अभी काफी टाइम है लेकिन अभी से हमने डिसाइड कर दिया कि आपका जो वर्ड रोज डे है वो कहा हम मनाएंगे रोज कंवेंशन की जगह आप रोज़े कर सकते हैं अब रोज डे वैलंटाइन डे के ट चीजों में काफी आंगे लेकिन वह अपने आपको थोड़ा सा भूल के भोपाल को आंगे रखेंगे जिससे कन्फ्यूजन नहीं हो कि हम रोज कन्वेंशन जो है वह कहां बनवार है तो रोज सबसे जदा कहां लवाले दे रहे हैं ठीक है तो याद रखेगा यह रोज की बात में बनाया गया हल्मा अभियान 2023 वह अलिब्रेटेट इन दे जाबवर डिस्ट्रिक यह अभियान शिवगंगा संसान द्वारा जलसन रक्षन के लिए प्रारम किया गया था इस कैम्पेंड वह स्टार्ट बैशिवगंगा संसान फॉर वाटर कंजरवेशन सब दिक अथन आ हल्मा प्रथा के बारे में काफी बार पढ़ चुके हैं किस से रिलेटेट है भील जन जाती से रिलेटेट है पूरे गाहँ वाले एक दूसरे की हेल्प करते हैं कोई भी अगर दिक्कत आती है तो तो जलसन रक्षन के लिए यही हल्मा भियान चलाए गया था कहां चला गया है ठीक है और हल्मा बनाती है क्यों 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 से जलसन रक्षन पानी काफी कम डालती है ऐसे नहीं बहुत जादा पानी डाल लिया टेस्ट नहीं आ रहा जलसन रक्षन करती है हल्मे में पानी बिल्कुल थोड़ा सा डालती है घी से बढ़िया पकाती है इसलिए हमारी हल्वा भी चढ़ाती हैं तो आप ऐसे रिलेट कर सकते हैं सद्यकतन हैं आपके एक और दो दोनों हल्मा प्रथा 2023 जाबुआ में होई थी शिव गंगा संस्थान ने करवाय था वाटर कंचोवेशन जल संडक्षन से रिलेटेड है और याद रखेगा यह आपके भील जंजाती है ठीक है आज का जो आपका क्वेशन है वह आप आंसर जरूर करिएगा आज का क्वेशन है नागवंश का संस्थापक यह हमने लास्ट वाले लेक्चर में ही देखा था नागवंश का संस्थापक कौन था ठीक है इसका आपको आंसर करना है नागवंश का संस्थापक कौन अगर आपने देखा है तो बहुत ही असानी से आप इसका आंसर कर लेंगे चलिए आपको कोई भी डाउट है तो कमेंट करके पूछ सकते हैं मिलते हैं नेक्स लेक्चर में